नमस्ते और मैं इंडिया से, मैं आपकी वीडियो रोज देखता हूँ। मेरा एक क्वेश्चन है सर, हम लोग present moment में कैसे अवेयर रह सकते हैं? present moment में कैसे अवेयर रह सकते हैं? पहले समझना होगा कि टाइम क्या है। जिसको हम टाइम बोलते हैं, पास्ट फ्यूचर प्रेजेंट, वो वास्तव में होता नहीं है। वो हमारे मन की एक मान्यता है। रियलिटी में कोई काल आगे नहीं बढ़ जा रहा है जो भविष्य की तरफ, जो जिसका भूतकाल में जिसका मृत्यु हो गया, तो इस हिसाब से कोई भी काल आगे नहीं बढ़ रहा है। जीवन में जो कुछ भी हो रहा है वो सर्कल में, वृत्ताकार में वो घूम रहा है। आप देखे होंगे, सुबह होता, फिर शाम होता और फिर सुबह हो जाता। तो टाइम आगे नहीं बढ़ा कहीं, है ना। क्या हो गया कि एक गोलाकार वृत्त में ये घूम रहा है। सर्दी आई, ठंडी आई और बहुत सारे ऋतु आए और फिर जो है संडे आया, ठंडी आई। तो महीने बारह होते हैं, चक्कर लगाते हैं, हफ्ते सात होते हैं, चक्कर लगाते हैं। तो टाइम बढ़ के आगे कहीं नहीं जा रहा। जैसे हमको लगता है कि टाइम बढ़ के आगे चल रहा है और हम जो है पीछे से ख़त्म होते जा रहे हैं और आगे हम दौड़ रहे हैं, ऐसे हमको लगता है, मगर ऐसा हो नहीं रहा है। ये पृथ्वी जो है सूरज का चक्कर लगा लगा रही है। तो लगता है समय बहुत बीत चुका, क्योंकि एक वृक्ष था, वो वृक्ष बड़ा हुआ, फिर वो बुढ़े हुआ, ख़त्म हो गया और बहुत साल बीत गया। ये साल, ये वर्ष, ये महीने, ये कुछ भी नहीं होता। ये सब हमारे मन की धारणा है, कंसेप्ट है। आदमी ने ये इसको समय में बांट दिया ताकि व्यवहारिक कामकाज में उपयोगी हो सके। और जो है आदमी मरता है तो उसको काल को तीन भागों में बांटना पड़ा, क्योंकि वो मर जाता है एक दिन तो उसको लगता है कि चीज़ें नष्ट होती है, ख़त्म होती है, उसका आगे जाना होता है, उसका आगे की तरफ बढ़ना होता है और पीछे की तरफ ख़त्म होना होता है, तो ये हमको लगता है। मगर चीज़ें इस हिसाब से नहीं बढ़ती, ट्रांसफ़र के रूप में होती है, चीज़ें बदलती है। संडे आया, मंडे आया, ट्यूसडे आया। अगर समय होता तो संडे एक बार आता तो दूसरा दूसरी बार संडे नहीं आना चाहिए, वो आगे बढ़ता ही रहना चाहिए। संडे मर चुका होना चाहिए, मरना चाहिए संडे को, मंडे को, सभी को। और हर एक नए नए दिन को नए नए शब्द देना पड़ता है, मगर ऐसा होता नहीं। वैशाख आता है, जेठ आता है, आषाढ़ आता है, आषाढ़ आता है, श्रावण आता है, फिर जो है वैशाख फिर आ जाता है। इसलिए हमारे पूर्वी अध्यात्म में इसको चक्र बोला है, जीवन को चक्र बोला है। भारत के जो झंडे है उसमें भी चक्र का निशान है। तो ये रहस्य है जीवन का। ये एक चक्र है, ये गोल गोल घूम रहा है, है ना। मगर हमको लगता है कि आगे की तरफ बढ़ रहा है, और नहीं है ऐसा। और इसको अच्छे से समझने के लिए आकाश को देखें। जैसे आकाश होता है वो कहीं भी नहीं जाता है, अपनी जगह होता है। और आकाश का भूतकाल भी नहीं होता, वर्तमान काल भी नहीं होता, भविष्य काल भी नहीं होता, है ना। हम नहीं बोल सकते कि ये आकाश जो है वर्तमान में है, हम नहीं बोल सकते वो आकाश भूतकाल में था, क्योंकि जो चीज़ सदा से ही है उसको हम बोल नहीं सकते। मगर जो चीज़ें उत्पन्न होती है, घटबढ़ होती है, उस चीज़ को हम काल में ढाल सकते हैं। ये बात समझ ले, जो चीज़ें शाश्वत रूप से है उसको हम तीन काल में बांट नहीं सकते, क्योंकि वो सदा से ही है। उसका होना ऐसा है, काल के बाहर है, उसका होना अकाल में है। मगर जो चीज़ें उत्पन्न होती है, ख़त्म होती है, उसको हम बोलते हैं। आदमी जो है उत्पन्न होता है, ख़त्म होता है, तो इस इस हिसाब से उसने काल को तीन भाग में बांट दिया। इसलिए आइंस्टाइन जैसे जो साइंटिस्ट है, उन्होंने ये पता लगाया कि ये टाइम हमारे मन का एक आ, मान्यता है, मन का कंसेप्ट है, बिलीव है। इसलिए टाइम का महसूस नहीं होता और भिन्न भिन्न होता। आप किसी प्रेमिका के साथ दिन बिता रहे हो तो वो दिन का टाइम इतना छोटा मालूम होगा कि अभी आए अभी ख़त्म हो गया, बहुत छोटा मालूम होगा। मगर किसी लाश के साथ आपको दिन गुजारना पड़े तो आपको ये लगेगा कि वो एक दिन भी एक साल जैसा लंबा।
है ना। तो टाइम अगर फैक्ट होता तो उतना ही महसूस होना था ना, मगर ऐसा होता नहीं है। ये हमारा मन का धारणा है, इसीलिए हमारे मन की स्थिति जैसी है उस हिसाब से टाइम का भी अनुभव होता। आपको पता होगा जिस रात आपका नींद नहीं लगती और जो है परेशान होते हैं तो वो बहुत लंबी रात मालूम पड़ती है। जिस रात प्रसन्न है, नींद लगती, अच्छा होता, वो बहुत छोटा मालूम पड़ता है। इसीलिए ये समझना है कि टाइम जो है वो मन का एक कंसेप्ट है। हमने भ्रम के कारण काल मान लिया, समय जैसा मान लिया और उसको तीन भाग में बांट दिया, है ना। और हमारा पास जो माइंड है वही समय का सूचक है, वही समय बनाता है और हम उसको बोलते हैं present tense, past tense. Present tense भी नहीं होता। आपने बोला प्रेजेंट में कैसे रहे, प्रेजेंट जैसा कुछ होता ही नहीं भाई। आपको मैं कैसे सलाह दूं कि प्रेजेंट में कैसे अवेयर रहे, प्रेजेंट जैसा होता नहीं है कहीं। क्या होता है और ऋषि मुनि ने किस बात को ऊपर अवेयर करना बोला है वो मैं बता दूंगा। पहले आप ये जानें कि जो माइंड है वो माइंड में जो है थॉट चलता है। अगर वो थॉट पहले हुई किसी घटना के बारे में चला तो हम उसको बोलेंगे कि पास्ट। पास्ट कहीं होता नहीं है फिजिकली, है ना। पास्ट फिजिकली कहीं होता नहीं है। वो जब वो प्रेजेंट में था उस वक्त वो घटित हुआ था, मगर वो अब जो है वो है नहीं। मगर हमारे दिमाग में उसको जो है मेमोरी है, उसका पिक्चर है। तो वो पिक्चर जब चला तो हम बोलेंगे उसको कि ये पास्ट है। और हमारे मन में अगर भविष्य की कोई योजना, कोई कल्पना के बारे में विचार चला तो उसको क्या बोलेंगे हम, फ्यूचर बोलेंगे। वो फ्यूचर भी कहीं है नहीं, रियल एग्जिस्टेंस उसका होता नहीं है। वो तो जब आएगा प्रेजेंट के रूप में तो उस वक्त वो होगा, अभी वो है नहीं। अभी तो जो है आपके पास वही है। और तीसरी बात, जो माइंड आज के दिन के बारे में सोचेगा, अभी के बारे में जो विचार चलाएगा, उसको हम बोलते हैं प्रेजेंट। मगर तीन बात जो प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर है, वो तीनों नहीं होता है। वो तीनों माइंड का जो है एक कॉन्सेप्ट है, विचारों का चलना है, है ना। और वो विचारों का चलना चाहे प्रेजेंट में हो, चाहे पास्ट में हो, चाहे फ्यूचर में हो, वो वास्तव में वो एक पास्ट के बारे में ही होता है, क्योंकि जो हमारे पास मन है वो पास्ट, वो एक पास्ट है, वो बीता हुआ है, क्योंकि उसमें ऑलरेडी बहुत सारे चीज़ें भरी पड़ी हुई है, डाउनलोड हो रही है उसमें। अनकॉन्शियस माइंड में जो भी देखा, सुना, जाना, अनुभव किया, तो उस सभी का चित्र जो है बना है। तो इसलिए माइंड खुद एक पास्ट है, बासी चीज़ है माइंड, वो यंत्र बासी है, और उसके हिसाब से हम जो भी सोचेंगे वो सभी कुछ पास्ट ही होगा। तो इसलिए हम प्रेजेंट के बारे में सोचेंगे तो भी वो पास्ट ही होगा। जैसे आप प्रेजेंट के बारे में, जैसे आपने कुछ पेड़ देख लिया तो लगेगा कि अभी प्रेजेंट में पेड़ दिख रहा है, मगर वो पास्ट में दिख रहा है आपको, है ना। वो पहले तो ये बात कि वो पेड़ दिखने के लिए पहले तो पेड़ से जो है रोशनी का रिफ्लेक्शन होना पड़ेगा और आपके आँख में जाने पड़ेगा और आँख में रेटिना में उसका बिंब बनेगा और ब्रेन में वो खबर पहुंचेगी और जो है वो अंदर से आप देखेंगे। कहाँ देखेंगे उसको? अपने आँख में देखेंगे। आँख नहीं होगा तो आप नहीं देखेंगे। तो ये सब प्रोसेस बनने के लिए कुछ टाइम लगता है, चाहे एक सेकंड ही क्यों ना हो। तो इसलिए आप एक सेकंड बाद देखते हैं पेड़ को, डायरेक्ट आप पेड़ नहीं देखते, है ना। जैसे दूर से आवाज़ आती है, हमको दृश्य पहले दिख जाता है और आवाज़ जो है थोड़ी देर सुनती में आती है, क्योंकि आवाज़ आने के लिए टाइम लगता है। वो ध्वनि को वो हवा के तरंगों में से होकर वहाँ से यहाँ तक की यात्रा करना पड़ता है, तो इसीलिए वो सुनने में टाइम लगता है। तो इसलिए जो हम सुनते हैं वो भी अभी नहीं सुनते हैं, वो पहले जो आवाज़ आई वो उसको सुनते हैं, यहाँ तक आने के लिए समय लगता है, तो वो भी पास्ट हो गया। तो इसलिए जिसको हम प्रेजेंट बोलते हैं वो भी पास्ट ही होता है। और जो है फ्यूचर जो है, फ्यूचर के बारे में हम जो सोचेंगे वो भी पास्ट पास्ट से आया हुआ विचारों से हम उसको सोचेंगे। ऐसी बात तो हम सोच नहीं सकते जो हमने देखी नहीं हो, सुनी नहीं हो, जानी नहीं हो। हम उसी बात पर कल्पना भी कर सकते हैं, इमेजिनेशन भी कर सकते हैं जो हमने देखी हो, जानी हो, है ना। इमेजिनेशन करने के लिए उसको देखना हो होगा। अगर आप बेल्जियम नहीं गए हो तो आपका माइंड कुछ सोच नहीं सकेगा, मगर गए हो तो आपका माइंड सोचेगा उस पर, फिर यहाँ पर ये है, वहाँ पर ये है बोलेगा, है ना। तो नई चीज़ जो है माइंड नहीं जानेगा, माइंड बासी चीज़ों को जानेगा। तो इसलिए हमारा जो प्रेजेंट है वो माइंड का प्रेजेंट है, जिसको हम प्रेजेंट टेंस बोलते हैं वो। मगर शास्त्रों में क्या बोला है, मन से बाहर आने की कला सिखाई है और माइंड में जीने को नाम है समय में जीने का नाम। और असमय में जीना है हमको, प्रेजेंट में नहीं। लिव इन द प्रेजेंट में जो आप प्रेजेंट बोल रहे हैं वो तो माइंड का प्रेजेंट है, मगर जब माइंड हटा दो तो भी अस्तित्व तो होगा, है ना। जैसे आप नहीं होंगे तो भी अस्तित्व तो होगा, घाम उगेगा, पेड़ दिखेंगे, पहाड़ होगा, आदमी होंगे, जानवर होंगे, ये सब सब चीज़ होंगे, मगर ये टाइम में नहीं होंगे। हम इसको टाइम यानी माइंड के प्रक्षेपण से देखते हैं। अगर ऐसे समझे, जैसे मैं पहले एक वीडियो बनाया था, आप वो जाकर देखें, जैसे कोई तीसरे गृह से बाहर से, है ना, आकाश से कोई एक व्यक्ति, जानवर, वो कोई आया पृथ्वी में और उसको मालूम नहीं पड़ेगा कि ये भूतकाल है कि वर्तमान काल है कि ये कितना साल चल रहा है, कि, कितना बजा, टाइम क्या हुआ है, उसको पता नहीं होगा, क्योंकि उसका माइंड ने वो मन की धारणा बनाई नहीं है। तो ऐसे देखेगा, वो डायरेक्ट देखेगा, वो अकाल में देखेगा, है ना। और जो मन से खाली हुआ आदमी है, है ना, जो मन से बाहर आया आदमी है, अगर उसने देख लिया तो कैसे देखेगा, वो सीधे ही देख लेगा, मन और समय के बिना ही देखेगा। तो उस अकाल में अवेयर होना है हमको, है ना। वो उसको अकाल बोलते हैं हमारे शास्त्रों में, वो समय से भिन्न होने की कला है वो, है ना। अकालदर्शी बोलते हैं ना, जो काल से बाहर आता है, तीनों का प्रेजेंट से भी बाहर आना है। और जो है वो जिसको हम प्रेजेंट बोलते हैं वो प्रेजेंट है नहीं, मगर अस्तित्व का प्रेजेंट है। माइंड का प्रेजेंट पर नहीं जीना है हमको, हमको अस्तित्व का प्रेजेंट जो है वो सदा से होता है, तो वो उसमें हम जीते ही रहते हैं, मगर हम जानते नहीं है, है ना। प्रेजेंट में आप जीने की कला जाने ना जाने, मगर आप प्रेजेंट में ही होते हैं, अस्तित्व का प्रेजेंट में, वहीं पर आपका सभी कुछ होता है। तो बाहर आने की कला सीखनी होगी, माइंड से बाहर आने की कला, है ना। तो कैसे बाहर आएंगे? एक बार भी अगर आपने निर्विचार होकर, है ना, देखा जीवन को, तो आपको पता चलेगा कि समय से बाहर की दुनिया भी होती है, टाइम से बाहर की दुनिया। और जिसको होश बोल सकते हैं, अवेयरनेस बोल सकते हैं, है ना, मेडिटेशन बोल सकते हैं, तो वो दूसरी चीज़ होती है। वो लिव इन द प्रेजेंट में जो माइंड का प्रेजेंट है वो चीज़ नहीं होती।
तो जैसे आकाश है जिसका कोई पास्ट फ्यूचर प्रेजेंट नहीं होता, वो काल से बाहर की बात है, ऐसे ही हमारा अंतर आकाश भी, उसमें भी प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर नहीं होता, वो भी सदा से होता है, जैसे आकाश होता है। तो उसका अनुभव कर लेना है और जब उसका अनुभव कर लेंगे तो आपको पता चलेगा कि यही है, यही है और ये न ख़त्म होता, न आगे बढ़ता, न पीछे जाता, ये स्थिर जो हमारा स्वभाव है तो उसका अनुभव करना है। तभी आप जो है present, live in the present जो बोलते हैं, उस हिसाब से जो अच्छी बात है वो आपको, आपके पास आ जाएगी। तो इसके लिए कुछ पहले अवेयरनेस की कला बढ़ानी होगी, कुछ माइंड से बाहर आने की कला सीखनी होगी और कुछ धैर्यता होना चाहिए। जीने के लिए धैर्यता चाहिए। लिव इन द प्रेजेंट में आप पहले ये समझे कि धैर्यपूर्वक जियो, क्यों अधैर्य में अधैर्य में क्यों जीते हो? आराम से जियो, आराम से बैठो, आराम से चलो, आराम से काम करो। क्यों वो वो करना है, कहाँ की देर हो रही है? देर मत करो, आराम से जियो बस। कोई समय है नहीं, न प्रेजेंट है, न पास्ट है, न फ्यूचर है। जहाँ पर हो, जो कुछ कर रहे हो वो करो, उसमें ध्यानपूर्वक करो, उसी में अवेयरनेस की कला बढ़ा दो। पीछे की बात, इधर उधर की बात नहीं करनी है। चल रहे हो तो ऐसे चलो जैसे आपके पास एक ही काम है, चलना। खाना खा रहे हो ऐसे खाओ जैसे आपके पास एक ही काम है, खाना खाना खाना, और चीज़ों के बारे में ध्यान मत दो, ऐसे ही चलते रहो। और मित्रों, थोड़ा माइंड से बाहर, समय से बाहर आने की कला सीखनी हो तो कुछ ध्यान का अभ्यास भी आप करें। मेरे पास भी ऐसे प्राइवेट वीडियोज हैं, पंद्रह गाइडेड मेडिटेशन के वीडियो, वो आप देख सकते हैं। उस, उसके लिए मुझे व्हाट्सएप पर बात करें, नंबर जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you.